नमस्कार दोस्तों स्वागत है आफका पब्लिक एश्या मीडिया में मैं हूँ आपके साथ शारदुल शांडलिय और आईए लेकर चलते हैं आपको देश की पाँच बड़ी कबरों की तरफ शुरुआत करते हैं पहली बड़ी कबर से पीए मोदी ने हिमाचल में भारी बारिश एवं बाड और भुसकलन के कारण आई आपदा पर उच्छे स्थरिय बैठक की है पीए मोदी ने राज्य में राहत एवं बचाव कारियों के लिए चलाए जा रहे अभियान की समिक्षा की बैठक में केंदरी ग्रह मंतरी अमिच्छा, रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग और बाजपा के राष्टे अध्यक्ष जेपी नड़ा भी मौजोद रहे बढ़ते हैं दूसरी बड़ी कबर की ओर 151 करोड रुपे से अधिक की राज्य सरकार की जमीन की कतहत अवैद विक्री की मनी लॉंडरिंग जांच के तहत मध्य प्रदेश के धार जिले में चापे मारी के बाद लगबग 26 लाख रुपे नगद और कुछ आपत्ती जनक दस्तावेज जब्द किये गए हैं परवर्तन निदेशाले ने इसकी जानकारी शनिवार को दी तलाशी के दौरान 26 लाख साथ साथ अन्य दस्तावेज भी जब्द किये गए हैं तीसरी बड़ी ख़बर की और चलते हैं असम में धेमाजी कॉमर्स कॉलेज में अपने प्रिंसिपल को चार अन्य लोगों के साथ परीसर में शराप पीते हुए एक वीडियो बाइरल हुआ था जिसके बाद चात्रों ने शनिवार को विरोध प्रदर्शन किया कॉलिज के प्रिंसिपल के खिलाफ कॉलिज चात्रसंग और RSS से जुड़े चात्रसंगठन ABVP ने विरोध प्रदर्शन किया चात्रसंग ने प्रिंसिपल के खिलाफ कारवाई की मांग की है आईए लेकर चलते हैं आपको चौती खबर की और सोशल मीडिया पर अबदर पोस्ट मामले में सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोस्ट ने सकती दिखाई कोट ने कहा कि आपत्ती जनक पोस्ट शेर करने वाले आरोपियों को सजा मिलना ज़रूरी है ऐसे मामले में सिर्फ माफी मांगने से काम नहीं चलेगा ऐसे लोग अपरादिक कारवाई से नहीं बच सकते दरसल सुप्रीम कोट तमिल नाडू के पूर्व विधायक एसवी शेकर की याचिका पर सुनवाई कर रहा था और उसे खारिज कर दिया गया है पांचवी और बड़ी खबर की ओर बढ़ते हैं मनिपुर में अब हिंसा नागा समुदाय के गड़ उक्रूल जिले तक जा पहुँची है उक्रूल में शुकरवार तड़के गोली बारी की घटना सामने आई उक्रूल जिले में कुकी के तीन ग्रामिनों को प्रताडित किया गया गोली मार दी गई जिससे 5 अगस्त को हुई आखरी हिंसा की घटना के बाद से दो सब्ता की शांती खत्म हो गई है ऐसे ही बड़ी खबरों के लिए देखते रहे पब्लिक एशिया नन्यवाद